Hello friends, welcome to Studybuzz. किसी भी MBA एंट्रेंस एग्जाम के लिए जब हम अपीयर करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट उसमें चीज होती है कि यार उस पर्टिकुलर एग्जाम के आपने एक्चुअल इंटरफेस पे मॉक टेस्ट दिए हैं कि नहीं दिए। देखो, जितना रोल आपकी preparation का होता है उतना ही रोल आपके मॉक अटेम्प्ट्स एंड उनका एनालिसिस का होता है। तो अगर आप कोई भी एग्जाम अटेम्प्ट कर रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट ये बात अपने माइंड में फिट कर लो कि यार उस पर्टिकुलर एग्जाम के at least five to ten mocks आपको अपीयर करने चाहिए एंड उनका बहुत डिटेल एनालिसिस करना चाहिए। और इसी के रिगार्डिंग हमारे जितने भी MBA exams हैं उनकी test series हमने लॉन्च कर दिया। काफी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे सर कौन कौन सी test series आ गई है, क्या उनमें फीचर्स है, कितने mocks है, कैसे एनालिसिस रहेगा। तो एक मैं कंपाइल्ड वीडियो बना रहा हूं जिसमें जितने भी हमारे एग्जाम्स है उनकी test series के बारे में बताऊंगा, उनके रिजल्ट्स कैसे रहे वो आपको बताने वाला हूं, ताकि आप भी अपनी preparation को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा पाओ। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ऐसे जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। अब अगर मैं बात करूं मॉक टेस्ट की, तो सबसे पहले हमारे वेबसाइट पे है सीमैट की test series. सीमैट का एग्जाम आपको पता है आने वाला है और उसकी test series हमने लॉन्च कर दिया जिसमें आपको मिलते हैं 12 नेशनल फुल लेंथ mocks जो लेटेस्ट पैटर्न पे होते हैं। अगर नोटिफिकेशन के बाद कोई भी एग्जाम पैटर्न किसी भी एग्जाम का कभी चेंज होता है तो हमारे mocks भी पूरे के पूरे अपडेट हो जाते हैं। तो आपको बिल्कुल भी वरी करने वाली बात नहीं है। जो भी आपके मॉक टेस्ट होंगे वो एक्चुअल लेटेस्ट एग्जाम इंटरफेस और पैटर्न पे होते हैं और उसी तरह का लुक एंड फील होता है, ताकि आपको एक्चुअल एग्जाम कंडीशन में कैसे परफॉर्म करना है, क्या स्ट्रेटजी बनानी है वो आप सीख पाओ। 12 नेशनल मॉक के साथ 3 आपको लास्ट ईयर के पेपर मिल जाएंगे in the form of mocks, ताकि आपको ये पता चल पाए सीमैट के एग्जाम किस तरह से हो रहे हैं। एंड टॉपिक वाइज टेस्ट आपको मिल जाते हैं सारे के सारे, इजी, मॉडरेट, एडवांस, ताकि आप हर एक टॉपिक, चाहे वो क्वांट्स का हो, वर्बल का हो, एलआर का हो, जीके का हो, उसके आप प्रैक्टिस कर पाओ। फर्दर टेस्ट अगर आपको जनरेट करने हैं तो आपको ऑप्शन दिया जाता है टेस्ट जनरेटर का, जिसमें आप किसी भी टॉपिक के टेस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। तो पूरी test series का जो फीस स्ट्रक्चर है that is rupees nine hundred rupees and आप हमारी वेबसाइट से परचेज कर सकते हो Studybuzz dot co dot in, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो हमारे सामने टिसनेट की test series, भाई टिस का एग्जाम का नोटिफिकेशन आ चुका है, एग्जामिनेशन आपका 26 फरवरी को है। तो आपको भाई टिस एग्जाम क्रैक करने के लिए हर एक टॉपिक का बेसिक करना पड़ता है, बहुत सारी स्टैटिक जीके और करंट जीके को पढ़ना पड़ता है and full length mock attempt करके अपनी राइट स्ट्रेटजी को बनाना पड़ता है। तो इसके लिए मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ 10 full length TISSNET mocks with detailed analysis and solution. इसके साथ ही 2 आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाते हैं मॉक की फॉर्म में, ताकि आपको ये आइडिया लग जाए किस तरह का पेपर पैटर्न रह रहा है। साथ में आपको 25 स्टैटिक जीके के टेस्ट मिलते हैं जिसमें आपके सारे के सारे टॉपिक्स कवर अप हो जाते हैं। 50 आपको करंट जीके के टेस्ट मिलते हैं, वीक बाय वीक पूरे के पूरे मंथ की करंट अफेयर्स का टेस्ट होता है, ताकि लास्ट 1 ईयर में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हुई हैं वो आपकी कवर अप हो जाएं।
इलेवन आपके वर्बल के टेस्ट, 25 एलआर के टेस्ट, 18 क्वांट के टेस्ट। जितने भी आपके टेस्ट होते हैं उन सबका डिटेल एनालिसिस और सॉल्यूशन आपके सामने प्रेजेंट होता है। अगर आपको और टेस्ट बनाने हैं तो आपको टॉपिक वाइज टेस्ट जनरेटर का टूल दिया जाता है, जहां पे आप फर्दर टेस्ट बना सकते हो। तो इस पूरी test series का फीस स्ट्रक्चर is eleven hundred rupees और अगेन आप हमारी वेबसाइट पे जाके बाय कर सकते हो। इसके बाद एनमैट, एनमैट का हमें पता है जो एग्जाम होता है वो अडेप्टिव होता है, मतलब जो आपके क्वेश्चंस का लेवल होता है वो चेंज होता है बेस्ड ऑन your answer. तो हमारी भी जो एनमैट की test series है वो अडेप्टिव test series launch हो चुकी है, जिसमें आपको ten national level adaptive full length mocks मिलते हैं, जो एग्जैक्ट उसी पैटर्न पे होते हैं, उसी इंटरफेस पे होते हैं जो आपका एक्चुअल एनमैट का एग्जाम है। हर एक मॉक का आपको डिटेल एनालिसिस और सॉल्यूशन दिया जाता है। जितने भी mocks है वो बिल्कुल अडेप्टिव होते हैं ताकि आपका एग्जैक्टली वही एक्सपीरियंस रहे जो आपका एनमैट एग्जाम में होगा। साथ में फर्दर प्रैक्टिस के लिए आपको टॉपिक वाइज टेस्ट दिए जाते हैं, इजी, मॉडरेट, एडवांस के, ताकि आप किसी पर्टिकुलर सेक्शन या टॉपिक में कमांड बनाना चाहते हो तो वो भी आप बना सकते हो। सारे के सारे mocks अनलॉक्ड रहते हैं और आप कभी भी इनको अपीयर कर सकते हो। तो NMAT adaptive mock test series का जो फीस स्ट्रक्चर है that is rupees twelve hundred rupees. इसके बाद अगर मैं बात करूं स्नैप की test series की, तो स्नैप को आपको पता है भाई स्पीड बेस्ड एग्जाम है और स्नैप का पेपर पैटर्न चेंज हुआ है। यहाँ पे वर्बल में आरसीज नहीं आते हैं, एलआर में डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो बिल्कुल उसी इंटरफेस पे हमारी मॉक test series है जिसमें आपको 12 national level full length mocks मिलेंगे जो बिल्कुल स्नैप पैटर्न और इंटरफेस पे होंगे एंड आपको हर एक टॉपिक का टॉपिक वाइज टेस्ट भी मिल जाएगा ताकि आप पर्टिकुलर टॉपिक पे भी अपनी कमांड बना पाओ। तो स्नैप का test series का फीस स्ट्रक्चर जो है that is rupees thousand rupees and आप हमारी वेबसाइट पे जाके यहाँ पे एनरोल कर सकते हो। Then अगर मैं बात करूँ जैट एग्जाम की, तो जैट में आपको five national level full length mocks मिलते हैं और जैसे कि हमें पता है जैट में डिसीजन मेकिंग हो या फिर क्वांट्स हो, उनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, similar to that kind of questions आपके एग्जाम में आते हैं। तो आपको 12 हम लोग लास्ट ईयर के पेपर देते हैं in the form of mocks, ताकि एक एक चीज आपकी प्रैक्टिस हो जाए और जितने भी आपके पेपर होते हैं वो जैट पैटर्न और जैट इंटरफेस पे होते हैं। टॉपिक वाइज आपको सारे के सारे टेस्ट मिल जाते हैं, topic wise test generator feature भी होता है फॉर फर्दर टेस्ट। और अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हो तो the fee structure is rupees eight hundred. इसके बाद अगर मैं बात करूं तो X G M T, X G M T एक ऐसा एग्जाम है जिसकी preparation more और less similar to XAT exam होती है, लेकिन इसका जो पेपर होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। तो यहाँ पे भी हमने उसी तरह से mocks बनाए हैं, five national level full length mocks आपको मिलते हैं। जो भी आपके एक्स जी एम टी का पैटर्न है, लेवल है, उसी पैटर्न पे हमने अपने mocks बनाए और आपको जो भी एक्स जी एम टी के टॉपिक्स है उनका ध्यान रखते हुए इस तरह से preparation कराई कि एक्चुअल एग्जाम में जो क्वेश्चंस होंगे वो मोर और लेस सिमिलर देखोगे आप हमारे mocks के अकॉर्डिंग। अगेन आपको यहाँ पे और टेस्ट बनाने हैं तो आपको टॉपिक वाइज टेस्ट का फीचर दिया जाता है एंड आप अपना डिफिकल्टी लेवल सेट करके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टेस्ट की प्रैक्टिस कर सकते हो। तो X G M T mock test की जो फीस स्ट्रक्चर है that is rupees seven fifty. इसके बाद अगर बात करूं जीमैट।
बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो जीमैट टेस्ट सीरीज में जाना चाहते हैं एंड जीमैट एक ऐसा एग्जाम है जो काफी एक्सपेंसिव एग्जाम होता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उस टाइप के पेपर को पहले अटेम्प्ट कर दो ताकि एग्जाम को बुक करने से पहले, एग्जाम की डेट सेलेक्ट करने से पहले आप 100% कॉन्फिडेंट हो अपनी preparation को लेके। तो हमने जीमैट की टेस्ट सीरीज निकाली है जिसमें एट आपको फुल लेंथ mocks मिलते हैं based on the GMAT pattern. बिल्कुल जीमैट स्ट्रक्चर और इंटरफेस पे बेस्ड आउट होता है। इसके साथ ही आपको टॉपिक टेस्ट भी मिलते हैं, 104 वर्बल के टेस्ट, 38 क्वांट के टेस्ट और 18 आईआर के टेस्ट, और यहाँ से आपके हर एक टॉपिक की भी प्रैक्टिस हो जाती है। जनरेट your test feature का आपके पास ऑप्शन रहता है जहां पे आप मोर टॉपिक वाइज टेस्ट की प्रैक्टिस कर सकते हो। जो इसकी वैलिडिटी रहती है, क्योंकि आप जीमैट एग्जाम पूरे साल में कभी भी दे सकते हो, तो जब भी आप एनरोल करते हो उसके बाद सिक्स मंथ्स की आपकी वैलिडिटी रहती है। आप इन मॉक टेस्ट में अटेम्प्ट करके उनका एनालाइज कर सकते हो, उनके सॉल्यूशन देख सकते हो एंड यहाँ से अपने स्कोर को काफी ज्यादा इंप्रूव कर सकते हो। करंटली जो जीमैट टेस्ट सीरीज का फीस स्ट्रक्चर है that is twenty five hundred rupees और हमारी वेबसाइट पर जाके study buzz dot co dot in पर जाके आप एनरोल कर सकते हो। अब अगर मैं आपसे बात करूं रिजल्ट्स की, किस तरह के रिजल्ट रहे हैं इन सारे एग्जाम्स में, तो आप यहाँ पे देख सकते हो नीलंजन बनर्जी एनमैट में 274 मार्क्स, उसके बाद आप देखोगे Rahul Jain 259 marks, Robin Matthew 254 marks, then Aritra 252 marks, then Aditya 248 marks. तो इस तरह के बच्चों के स्कोर्स रहे हैं जिन्होंने एनमैट के mocks को अपीयर किया है, एनमैट के लिए तैयारी करी है। Then Rajshri 251 marks, Rishi Agarwal 246, Gagan Sharma 245, Rishabh 243, Deepti 243। तो इस तरह के यहाँ पे बच्चों के रिजल्ट्स रहे। आप देख सकते हो Satya Sandeep 263 marks, mocks were close to the exam thanks to Studybuzz. उसका Raunak 248 marks, then Nishtha 243 marks, Malvika 243 marks. आप देख सकते हो Studybuzz mocks were of great help to plan out my D day strategy. Then Karandeep 239 marks और इस तरह के एनमैट पे रिजल्ट रहे। इसके साथ ही अगर आप देखोगे जैट में भी इसी तरह के रिजल्ट्स रहे। यहाँ पे आप देख सकते हो 99.69 परसेंटाइल, उसके बाद आशित पुरी 99.65, इस बच्चे ने ये बोला है mock test which gave me a real idea of what I can expect in the exam. Then Saksham 98.88 percentile, Mayur 98.02, then आप देख सकते हो यहाँ पे 97.63 Rohan Nagar, mock test were very helpful. Then Parth Mahajan 95, 97.59, Abhishek 96.13, Ayush 96.85, उसके बाद सूरज 95.26। तो इस तरह के बच्चों के रिजल्ट जैट में रहे। उसके बाद अगर आप स्नैप में देखोगे ऑल इंडिया के काफी सारे टॉपर्स हमारे यहाँ से निकले हैं, 99.66, निखिल 99.6, सात्विक 99.44, नितेश 99.42, मयंक 99.24, उसके बाद सौरभ 99.43, अल्पांश 99.34, प्रभात 99.34, शुभम आयुष 99.12, नरेंद्र 98.56 और इस तरह के रिजल्ट स्नैप में भी आपके आ सकते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं आपसे तो सीमैट में ऑल इंडिया रैंक थ्री रही है, जिस बच्चे ने हमारे यहाँ से तैयारी की थी, mocks अटेम्प्ट किए थे, 99.99 परसेंटाइल इसकी आई। इसके अलावा अगर आप देखोगे 99.94, 99.7, 99.57, 99.48, उसका 99.81, 99.57, 99.32, 99.23। तो बहुत सारे बच्चों का काफी अच्छा रिजल्ट रहा। आप यहाँ पे देख सकते हो CMAT mocks were of the same level as that of actual exam. तो आपको एकदम वही एक्सपीरियंस दिया जाता है ताकि आप अपनी स्ट्रेटजी को बहुत सही तरीके से बना पाओ। इसके बाद टिस की बात करें तो 77 मार्क्स, 76 मार्क्स, 71, अर्कदीप 72, अक्षत 70, विनीता 70, उसका सौम्या 75। तो एकदम टू द पॉइंट आपको टिस के mocks दिए जाते हैं, टॉपिक टेस्ट दिए जाते हैं ताकि आप स्टैटिक जी के, करंट जी के, वर्बल, एल आर, क्वांट्स हर एक सब्जेक्ट में अपना इंप्रूवमेंट देख पाए। उसके बाद एक्स जी एम टी की बात करें तो आप देख सकते हो 99.94 परसेंटाइल है Armaan Chawla. The mocks were very close to the actual exam in terms of difficulty level. उसका Yatin Hans 99.64। The app content helped me to ace the exam with flying colors. The mock test were very close to actual exam. Then Venkat 98.39. उसके बाद अगर आप देखोगे Kinshuk Roy 99.26, then Ishan 99.15. The test series was of very good level. The questions were almost similar to what you get in the actual exam and the analysis was also spot on. Pallavi 99.05, good quality mocks with detail analysis. तो इस टाइप के रिजल्ट्स रहे हैं। तो आप देख सकते हो सारे एग्जाम में बच्चों ने काफी अच्छा स्कोर किया है, काफी अच्छा परफॉर्म किया है। तो अगर आप भी इन एग्जाम में से कोई अपीयर कर रहे हो तो इन mocks को आप एनरोल कर सकते हो एंड mocks आपको डेफिनेटली देने चाहिए, उनका एनालिसिस करना चाहिए। क्योंकि एक बात ध्यान रखना, बच्चे जनरली गलती क्या करते हैं, जब उनका मॉक में कम स्कोर आता है वो डीमोटिवेट हो जाते हैं। लेकिन आपको ये समझना है that mocks are part of your preparation, they are not the result of your preparation. आप mocks इसीलिए दे रहे हो ताकि एक्चुअल एग्जाम वाले दिन अच्छा परफॉर्म कर पाओ। तो अगर आपके अभी कम मार्क्स आ रहे हैं उसको एनालाइज करके आप इंप्रूव कर सकते हो, लेकिन हमें एक्चुअल एग्जाम वाले दिन अपना खराब परफॉर्मेंस नहीं देना है। तो इसी माइंडसेट के साथ काफी सारे mocks को लगाओ, उनको एनालाइज करो, अटेम्प्ट करो एंड जो आपका टाइम स्लॉट होता है एडमिट कार्ड में उसी टाइम फ्रेम में आप mocks को दिया करो ताकि आपका मेंटल स्पेस भी अच्छा क्रिएट हो जाए। तो all the very best, thank you so much and take care.